हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? You are welcome to easy economics classes. In classes में हम बता रहे हैं आपको ऐसा वंडरफुल तरीका जिसको जानने के बाद आप National Income के किसी भी न्यूमेरिकल को बिल्कुल चुटकियों में एक ही बार में बिल्कुल करेक्ट आंसर के साथ सोल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो करना है वो ये करना है कि हमारी फर्स्ट वीडियो, जो इस प्लेलिस्ट की फर्स्ट वीडियो है, वो आपको Part 1 नाम से जो है वो आपको ज़रूर देखनी है। एक बार में अगर आपको उतना बेनिफिट ना मिले तो दो बार देखनी है और उसके नोट्स बनाने हैं अपनी नोट्स बुक में अपने हाथ से लिख करके। अपने हाथ से अगर आप लिखेंगे वो सब बातें जो हमने आपको फर्स्ट वीडियो में बताई हैं तो आपको वो चीज़ें याद हो जाएंगी और आप उन सब चीज़ों को ज़्यादा इफेक्टिवली इस वीडियो में आप यूज़ कर पाओगे। तो ये ऐसे कुल मिलाकर के 10 videos हैं इस प्लेलिस्ट में, आपको एक के बाद एक सब देख लेनी चाहिए। सभी videos बहुत छोटी हैं एक्सेप्ट फर्स्ट वन जिसमें हमने आपको कंसेप्ट सिखाए हुए हैं। तो कंसेप्ट्स के लिए हमने आराम से इत्मीनान से, अगर वीडियो लेंथी भी होती है तो होने दीजिए, लेकिन स्टूडेंट्स को कंसेप्ट्स बहुत अच्छे से क्लैरिटी आनी चाहिए, इसलिए हमने उस वीडियो में लेंथ का ख्याल रखे बिना जितना हो सकता है उतने अच्छे से वो सब कंसेप्ट आपको क्लियर कराए हैं। तो इसको हम सोल्व करते हैं आज के क्वेश्चन को, Part 5 जो वीडियो आप देख रहे हैं, शुरू करते हैं। आपको सबसे पहली बात जो हमने बताई हुई है वो ये बताई हुई है कि 6 गोल्डन स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। पहला स्टेप नोट करते हैं। सबसे पहले आप क्या लिखते हैं क्वेश्चन में, यहाँ पे आप नोट करते हैं कि यहाँ लिखा हुआ है रुपीस इन करोड़। तो अपने आंसर देते हुए आप इसको सेम रिपीट कर दोगे स्टार्टिंग में ही, ताकि कोई डाउट ही ना रहे। इस बात के मार्क्स कट जाते हैं अगर आपने ये चीज़ इग्नोर कर दी तो। ये हो गया पहला स्टेप, 6 में से पहला स्टेप। दूसरा स्टेप कौन सा था जी? इसमें हम लोग निकालते हैं कि हमको चाहिए क्या, हमको क्या निकालना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है find out National Income. National Income को मैंने आपको बताया हुआ है, हम लोग net national product at FC बोलते हैं, NNPFC, ठीक है, यही हमारी National Income होती है। तो ये हमको निकालना है लास्ट में। ओके, थर्ड स्टेप क्या है? थर्ड स्टेप इज हम कौन सा मेथड अप्लाई करें, है ना। ये कैसे निकालते हैं, इसकी एक ट्रिक है। तीनों मेथड्स में से कौन सा लगेगा इस क्वेश्चन में, इसकी एक ट्रिक है। देखो क्या ट्रिक है, समझाते हैं। इन सभी फिगर्स में जो सबसे जो लार्जेस्ट फिगर है वो देखिए कौन सी है, वो ये लिखा हुआ ना 600, क्या लिखा हुआ है, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। ये, ये वाली जो टर्म है ये कौन से मेथड में आती है? तीनों में से एक में ही आती है, उसका नाम है एक्सपेंडिचर मेथड। ये आपको पता ही होगा फर्स्ट वीडियो देखने के बाद। तो हमने यहाँ पे लिख लिया जी, क्या है ये हमारा एक्सपेंडिचर मेथड लिख लिया। फोर्थ वाला जो पॉइंट है, स्टेप है हमारा, वो है कि इस एक्सपेंडिचर मेथड में डिफॉल्ट वैल्यू क्या निकल के आती है। एक्सपेंडिचर मेथड का डिफॉल्ट आउटपुट क्या होता है आपको पता ही है फर्स्ट वीडियो देखने के बाद, GDPMP इसका होता है डिफॉल्ट आउटपुट। तो चार स्टेप तो हो गए 6 में से। अब देखते हैं फिफ्थ वाला, वो क्या है जी, जीडीपी को सोल्व करते हैं। GDP एमपी को हम लोग सोल्व करते हैं एज पर एक्सपेंडिचर मेथड। कैसे करते हैं? इसके चार कंपोनेंट होते हैं एज पर स्टैंडर्ड फार्मूला जो हमने आपको फर्स्ट वाली वीडियो में बताया हुआ है। C plus I plus G और प्लस एक्स माइनस एम, जिसको हम लोग नेट एक्सपोर्ट कहते हैं। ठीक है, अब इसमें वैल्यूज पुट करते हैं क्वेश्चन स्टेटमेंट से लेकर के। सी क्या है हमारा? प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। ठीक है, ये कितना है हमारा? 600 पुट कर दिया, वेरी गुड। सी का इंफॉर्मेशन लिखने के बाद अब हम डालते हैं आई का इंफॉर्मेशन। आई का मतलब क्या है? शॉर्ट में इन्वेस्टमेंट, और प्रॉपर इसका जो मीनिंग है वो है ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। इस क्वेश्चन में देखते हैं कि क्या ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन दी हुई है, नहीं दी हुई। यहाँ पर लिखा हुआ है net domestic fixed capital formation. यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, जो हमको चाहिए वो नहीं है, उसकी जूनियर फिगर दी हुई है। ये सीनियर और जूनियर फिगर्स क्या है, हमने आपको फर्स्ट वाली वीडियो Part 1 में बताया हुआ है। तो अब इसको हम प्रोसेस करते हैं आई वाले फैक्टर को। पहले तो ये लिख लीजिए जो दिया हुआ है, net domestic fixed capital formation कितना है, 110। इसमें अगर हम, चूंकि यहाँ पर ये नेट है, इसमें अगर हम यहाँ पर डेप्रिसिएशन ऐड कर दें तो ये ग्रॉस बन जाएगी। पहली बात तो कितना डेप्रिसिएशन है देखिए, कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल लिखा हुआ है 50, तो आप यहाँ पर 50 ऐड कीजिए, कर लिया। अब इसमें दो फिगर्स और आनी चाहिए आई बनाने के लिए, क्या क्या? एक तो आना चाहिए इंक्रीज या चेंज इन स्टॉक, है ना, या एक दूसरी फिगर आनी चाहिए रेजिडेंशियल कंस्ट्रक्शन। इस क्वेश्चन स्टेटमेंट में रेजिडेंशियल कंस्ट्रक्शन कहीं पर भी नहीं है तो वो छोड़ देते हैं हम लोग। क्या बचा? Change in stock. Change in stock यहाँ पे दिया हुआ है हमको क्या, माइनस टेन, तो माइनस की फिगर है ना, प्लस के साइन को रखते हुए ही हमने माइनस लिखा और ऐसे करके हमने अपने आई का इंफॉर्मेशन कंप्लीट कर लिया। ये बात हो गई। अब हम लिखेंगे क्या, जी, यानी कि गवर्नमेंट ने कितना एक्सपेंडिचर किया फाइनल कंजम्पशन पर। यह है जी हमारा 200, इस तरह से हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। 200 हमारा लिख दिया हमने, प्लस कर दिया। फिर हमको क्या चाहिए, नेट एक्सपोर्ट चाहिए। नेट एक्सपोर्ट कैसे आएगा, देखिए नेट इंपोर्ट लिखा हुआ है और माइनस ट्वेंटी की फिगर लिखी हुई है। कितना ज़्यादा एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए डेस्परेट है, ये चीज़ें बताती हैं कि नेट एक्सपोर्ट ही लिख देते 20 बोल करके। पहले यहाँ पे रिवर्स किया, फिर यहाँ पे रिवर्स किया, तो रिवर्स का रिवर्स तो सिंपल हो गया ना। तो अगर मैं इंपोर्ट को एक्सपोर्ट बनाने के लिए, नेट इंपोर्ट को नेट एक्सपोर्ट बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो साइन है वो चेंज हो जाएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा और माइनस है तो प्लस हो जाएगा। तो माइनस दिया हुआ ना, इसको प्लस कर दो तो हो जाएगा जी, ये नेट एक्सपोर्ट बन जाएगा। तो इससे क्या जानना पड़ा हमको, इस वाले फैक्टर से जान, जानने को मिला कि अगर नेट इंपोर्ट माइनस में दी हुई है तो उसका net export same figure plus में हो जाएगा। तो हमने क्या किया, प्लस तो है ही, यहाँ पे 20 लिख दिया इस तरह से। ठीक है जी, ये आ गया हमारा GDP MP equal to, थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं डायरेक्ट करने की बजाय। ये कितना आएगा, ये आएगा जी हमारा 150, है ना, देखिए करेक्ट, प्लस 200 और प्लस ट्वेंटी कीजिए, कितना आ गया सिक्स हंड्रेड और one fifty, seven fifty, nine fifty, ये आ गया हमारा nine seventy. That means our G D P M P is nine seventy. अब आ गया टर्न स्टेप नंबर सिक्स का, करते हैं इसको भी। चलो, हमने, हमको चाहिए क्या था, हमको चाहिए ये वाला, इसके लिए सारा हम लोग सोल्व कर रहे हैं। तो क्या है ये N N P F C लिख लेते हैं, N N P F C is equal to, हमारे पास अवेलेबल क्या है, हमारे पास अवेलेबल है जी डी पी एम पी। इसका हम क्या एडजस्टमेंट करें, हमको नेट चाहिए, हमारे पास ग्रॉस है तो ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन लेस कर देते हैं, ओके। अब और क्या है, हमको नेशनल चाहिए, हमारे पास डोमेस्टिक है, तो हमने आपको वीडियो में बताया हुआ है। अगर नेशनल निकालना हो, National Income निकालनी हो तो net factor from, net factor income from abroad को हम लोग प्लस करते हैं। इसका हमने आपको सीक्रेट बताया हुआ है कि N is equal to plus, ये आपको याद रखना है। अगर नेशनल निकालना हुआ है तो हमको, सॉरी, अगर हमको नेशनल निकालना है तो हमको N F I A plus करना पड़ेगा। और क्या इसमें चेंजेस हैं, फैक्टर कॉस्ट निकालनी है, मार्केट प्राइस दिया हुआ है, तो क्या करेंगे हम, इस मार्केट प्राइस में से आ, हम लोग लेस कर देंगे क्या, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को, ठीक है। वैल्यूज पुट करते हैं, चलो nine seventy, okay, depreciation again, consumption of fixed capital, ये वाला फिगर जो हमारा है फिफ्टी, फिफ्टी आ गया जी, प्लस करते हैं <clears throat> net factor income from abroad, क्या लिखा हुआ है देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है factor income from abroad, net word नहीं है, इसका मतलब कुछ और भी ढूंढना पड़ेगा इस क्वेश्चन में। देखिए ये वाला हमने पाया कि ये लिखा हुआ जी यहाँ पे नेट फैक्टर इनकम टू लिखा हुआ है, लेकिन फ्रॉम नहीं है, ये टू है। This is now something to think about. अब इस टू को फ्रॉम में कन्वर्ट करने के लिए जो भी फिगर लिखी हुई है इसका साइन चेंज करना पड़ेगा हमको। Net factor income from abroad कितना हो जाएगा, माइनस टेन हो जाएगा, प्लस लिखा हुआ है ना तो उसका हम चेंज करके माइनस कर देंगे। ये आ गया जी माइनस टेन। और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस तो हमको दिए हुए हैं, ये वाले कितने हैं, सेवेंटी। सोल्व हो गया जी हमारा क्वेश्चन। देखिए this is now your answer. N N P F C जो मांगा था इन्होंने वो कितना आ गया हमारा, कर लो इसको, कितना बनेगा देखिए नाइन सेवेंटी में से ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, fifty and ten sixty plus seventy कितना हो गया, वन थर्टी माइनस वन थर्टी कर दो, कितना आ गया एट फोर जीरो। तो आपका आंसर आ गया रुपीज़ एट फोर जीरो। करोड़ में ही था ना वैल्यूज, हाँ जी करोड़ में था, eight four zero crore. This is your final answer.
ठीक है, हमने केवल वो छह स्टेप को फॉलो करते हुए ये क्वेश्चन आसानी से सोल्व कर दिया बिना कंफ्यूज हुए। एग्जामिनर ने इस स्टेटमेंट में हमको कंफ्यूज करने की खूब कोशिश की तरह तरह से। आप देखो ना, कहीं पे फ्रॉम की जगह टू लिखा हुआ है, कहीं पे हमको ग्रॉस की जगह नेट दिया हुआ है, इस तरह से। तो उन्होंने बहुत कंफ्यूज करने की कोशिश करी, लेकिन हमने जो फार्मूला हमने फर्स्ट वाली वीडियो में Part 1 में जो सीखा था, हम अगर उस वाले प्रोसेस पे स्टिक हैं, बिल्कुल से उस पर स्ट्रिक्ट हैं, कोई हमने उसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं करी और हम हमको पूरा पूरा याद है, तो हमने एक भी बार गलती किए बिना इस क्वेश्चन का आंसर एक ही बार में पूरा निकाल दिया। ठीक है, और एकदम से correct answer है ये वाला। तो ये थी हमारी Part 5 जो क्लास थी आज की। इसका जो होमवर्क है आप नोट कर लीजिए, सिमिलर टाइप का क्वेश्चन होगा, आपको घर पर सोल्व करना है और उसका आंसर वहाँ पे दिया हुआ होगा, आप उस आंसर को मैच कीजिए कि आप आराम से और इजीली उस आंसर को निकाल पा रहे हैं या नहीं। ये है आपका होमवर्क का क्वेश्चन, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका और इसको आराम से बैठ करके सोल्व कीजिए। ठीक है, हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वाली क्लास में पार्ट नंबर 6 के साथ, एक और इससे भी बेटर क्वेश्चन के साथ, इससे भी ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन के साथ, और इसी 6 गोल्डन स्टेप्स को फॉलो करके हम उस क्वेश्चन को भी ऐसे ही आसानी से सोल्व कर लेंगे एक ही बार में करेक्ट तरीके से। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए, क्योंकि ऐसी videos यहाँ पर आती रहती हैं। आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में बहुत जल्दी, तब तक बाय बाय।